Good day friends, this is RAHUL MUNSHI और स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel study with RAHUL MUNSHI में। आज हम लोग हमारे इस BFM को और आगे लेके चलते हैं। आज देखते हैं हमारा आज का टॉपिक क्या है, टॉपिक्स टू बी कवर्ड में। देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो है NPA और Provisioning. बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये। हम लोग इसके बारे इस, इस वीडियो में हम लोग NPA के बारे में हर एक चीज़ को जानेंगे, साथ ही साथ Provisioning क्या होती है, जब NPA कोई अकाउंट जब NPA हो जाता है तो उसमें Provisioning की जाती है, वो Provisioning क्या होती है, उसका टर्म्स एंड कंडीशंस क्या होता है, ये भी हम लोग समझेंगे। तो पहले तो एक नज़र दौड़ा लेते हैं कि हमारा कौन-कौन सा मेजर टॉपिक है जिसको हम लोग कवर करेंगे। पहला Asset Classification, asset को क्लासीफाई किया जाता है, वो स्टैंडर्ड है, सब स्टैंडर्ड है, ठीक है। उसके बाद Income Recognition, कि इनकम अगर आना बंद हो गया है किसी लोन अकाउंट से तो उसको किस तरह से रिकॉग्नाइज किया जाता है कि वो NPA में है या नहीं है, किसमें है। Provisioning क्या होती है, जब अकाउंट NPA हो जाता है तो उसमें Provisioning की जाती है, वो Provisioning एक्चुअली होता क्या है। फिर हम लोग देखेंगे SMA 0, SMA 1 और SMA 2, ये SPECIAL MENTION ACCOUNTS होते हैं। जब कोई अकाउंट NPA नहीं होता है उसके पहले इसको SMA 0, SMA 1 और SMA 2 के कैटेगरी में रखा जाता है, ठीक है। तो ये भी हम लोग देखेंगे कि SMA क्या होता है। आइए शुरुआत करते हैं और देखते हैं हमारा आज का पहला टॉपिक क्या है। हमारा पहला टॉपिक है assets can be classified under two categories. जो एसेट्स होते हैं ना, एसेट्स नॉर्मली आप लोग अगर बैंकिंग टर्म्स में देखते हैं तो एसेट्स और लाइबिलिटीज, ठीक है। एसेट्स वो होते हैं जहां से बैंक को इनकम मिलता है, जहां से बैंक कमा रहा है, और लाइबिलिटीज बैंक के लिए वो होती है जहां पर बैंक को देना पड़ता है। तो अभी एसेट्स बैंक के लिए कौन क्या हो गए, लोन्स हो गए। जो लोन्स होते हैं जहां पर बैंक को इनकम मिल रहा है वो बैंक के लिए एसेट हो गए। और जो लाइबिलिटीज है, जो फिक्स्ड डिपॉजिट अपने पास में बैंक में किया जाता है, किसी तरह का टाइम डिपॉजिट है, डिमांड डिपॉजिट है, तो वो सभी के सभी बैंक के लिए लाइबिलिटीज है, क्योंकि बैंक को पैसा रिटर्न कर देना है, साथ ही साथ उसका इंटरेस्ट भी रिटर्न कर देना है। तो यहां पर इसी एसेट का बात किया जा रहा है। एसेट कैन बी, एसेट का मतलब वही लोन्स, जहां एसेट मतलब बैंक के लिए एसेट, जो बैंक के लिए अर्निंग जनरेट कर रहा है, इसी के लिए assets can be classified under two categories. तो वो दो कैटेगरीज क्या है, एक है Performing, एक है Non-Performing. सिंपल सा वर्ड है Performing और Non-Performing, मतलब कि जो काम कर रहा है, जो परफॉर्म कर रहा है वो Performing हो गया, जो परफॉर्म नहीं कर रहा है वो Non-Performing में आ जाएगा। तो अब हम लोग समझते हैं एक्चुअली Performing और Non-Performing इस बैंकिंग के टर्म में, साथ ही साथ NPA के टर्म में क्या होता है। देखिए, a performing asset in which, uh, uh, which generates adequate income, मतलब कि सपोज कीजिए कि आपने किसी एक, एक इंसान है ए, उसको आपने लोन दिया, ठीक है, आपने उसको होम लोन दिया, होम लोन का उसका कुछ ईएमआई बन जा रहा है, मान लीजिए मंथली का टेन थाउजेंड रुपीज उसका ईएमआई बन जा रहा है, ठीक है, पर मंथ उसको देना है। अभी क्या है कि ये लोन लेने के बाद में ये इंसान आपको रेगुलर बेसिस पे हर महीने ये टेन थाउजेंड रुपीज आपको देते जा रहा है, आपके अपने अकाउंट में जमा करते जा रहा है। अब ये टेन थाउजेंड रुपीज में कुछ, कुछ पोर्शन को बैंक प्रिंसिपल में एडजस्ट करेगा और कुछ पोर्शन को बैंक के इंटरेस्ट में एडजस्ट करेगा। तो ये कंटिन्यूस बेसिस पे टेन थाउजेंड रुपीज आ रहा है, इसका मतलब कि वो Performing है, वो अपना काम सही से कर रहा है, जो काम के लिए उसको बनाया गया था, रखा गया है, वो काम सही से कर रहा है, मतलब वो लोन परफॉर्म कर रहा है।
इसका मतलब कि वो सफिशिएंट इनकम जनरेट कर रहा है, adequate income generate कर रहा है, ताकि किसी तरह का जो instalment बना था उसका या फिर जो जो interest उसको पे करना था वो टाइम टू टाइम पेमेंट हो रहा है फॉर both. ठीक है, मतलब या तो interest या instalment दोनों का दोनों ही वो कैटर कर रहा है। लेकिन NON-PERFORMING ASSET हम लोग किसको बोलते हैं कि मान लीजिए आपने किसी को लोन दिया, ठीक है, हाउस हाउसिंग लोन दिया, इसका जो इनकम बन, इसका जो ईएमआई बन रहा था वो ten thousand rupees per month बन रहा था। स्टार्टिंग के दौरान तो इसने पूरा का पूरा अपना मतलब एक साल तक बहुत अच्छे से चलाया, लेकिन ये लोन था अगला दस साल के लिए, तो अभी एक साल तो चल गया, लेकिन अभी एक साल के बाद में ही ये ईएमआई आना बंद हो गया। तो ये जो ईएमआई आना बंद हो गया, टेन थाउजेंड रुपीज़ का जो ईएमआई बनता था इसका, यही यही इसी ईएमआई में एक पोर्शन बैंक का प्रिंसिपल होता था और एक पोर्शन बैंक अपना interest में एडजस्ट करता था। तो ये जब आना बंद हो गया तो जाहिर सी बात है कि वो अब NON-PERFORMING ASSET में कन्वर्ट हो गया, मतलब कि अब वो परफॉर्म नहीं कर रहा, वो एसेट, ये एसेट जो लोन है ये अब परफॉर्म नहीं कर रहा है। Performing का मतलब कि भाई जो भी उसका interest या जो भी उसका ईएमआई आना था वो रेगुलर बेसिस पे आना था, वो Performing हो गया, लेकिन जो नहीं आ रहा है वो NON-PERFORMING हो गया। ठीक है, Assets are those which do not generate adequate income to cover either fully or partly. ठीक है, आगे देखते हैं, Bank has to take following dual actions. अभी देखिए, जब कोई अकाउंट NPA होता है, NON-PERFORMING में जाता है, तो उस केस में बैंक के बैंक के पास में दो आ, मतलब दो चीज़ें बच जाती हैं और दोनों ही चीज़ों में अगर आप देखोगे तो बैंक को नुकसान ही है। पहला क्या है, सबसे पहला तो जब उस लोन को दिया गया था तो उस लोन के अगेंस्ट में interest जनरेट होता था बैंक के लिए, ये interest आना बंद हो गया। ठीक है, stop recognising income in that asset, क्योंकि ये interest जो आता था ये interest आना बंद हो गया। दूसरा क्या होता है कि इस लोन के अगेंस्ट में Provisioning करनी पड़ती है। Provisioning क्या होता है, RBI के अकॉर्डिंग जब भी बैंक किसी इंसान को या किसी कहीं पर भी लोन देता है तो उस लोन के अगेंस्ट में उसको Provisioning करनी पड़ती है। डिपेंड करता है किस टाइप का लोन है, कोई एग्रीकल्चर लोन है, कोई हाउसिंग लोन है, कोई एसएमई लोन है, कोई किसी भी तरह का लोन, दूसरा टीजर लोन है, तो हर लोन के लिए अलग अलग परसेंटेज डिफाइन किया गया है। मतलब कि ये Provisioning का जो परसेंटेज है वो बैंक को कहीं साइड करके रख देना पड़ता है। बैंक को ये पैसा जो है Provisioning का पैसा इसको साइड करके रख देना पड़ता है। जब तक वो लोन अकाउंट अगर ठीक ठीक चला, क्लोज हो गया, तब तो कोई दिक्कत नहीं, वो पैसा बैंक का बैंक के पास रह गया। लेकिन किसी भी केस में ये लोन अकाउंट आगे जा करके अगर NPA में कन्वर्ट हो जाता है, जहां पर भी वो NPA में कन्वर्ट होता है, वो NPA में कन्वर्ट होने के बाद में डिपेंड करता है कि फिर उससे बैंक को कितना वसूली हो रहा है। अगर रिकवर कर लिया बैंक ने, NPA अकाउंट होने के बाद में सारा पैसा रिकवर कर लिया, तब तो वो बैंक का हो गया। लेकिन अगर नहीं कर पाया तो इसी एन जो Provisioning वाला अमाउंट हो रहा है वो Provisioning का अमाउंट को फिर फाइनली बैंक अपना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में स्टेटमेंट में दिखा करके उस या तो उस अकाउंट को लोगों राइट अप करना पड़ेगा, उसको बंद करना पड़ेगा, तो बैंक को वहां पर नुकसान है। मतलब एक तो अपना ही पैसा से लोन दिया, उस बाद अपना ही पैसा को साइड करके उसी पैसा से वो लोन को क्लोज कर रहा है। तो इसी के लिए यहाँ पर दो चीज़ों के लिए, एक तो हो गया कि उससे इनकम आना बंद हो गया, साथ ही साथ बैंक उसका Provisioning का जो अमाउंट होता है वो साइड करके, मतलब हर मंथ उसको साइड करके चलना पड़ेगा। हर मंथ एक एक पोर्शन उसका चल जाएगा जहां पर उसका ई एम आई वगैरह इसमें जो आना रुक गया वो रुक गया, दूसरा उसका जो Provisioning करता है वो Provisioning उसको करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये दो, दो नुकसान, दो बड़े नुकसान हो जाते हैं बैंक को। नॉर्मल सेंस में हम लोग यही जानते थे भाई कि interest आना बंद हो जाता है तो बैंक को नुकसान है, लेकिन साथ ही साथ उसका Provisioning चलता रहता है, ये रिकरिंग बेसिस पे चलता रहता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं आगे, आगे क्या है, prudential नॉर्म्स। अभी देखिए लोन्स तो बहुत तरह के होते हैं, अभी किस लोन के आधार पर हम लोग कैसे समझेंगे कि वो अकाउंट NPA हो गया है, ठीक है। देखिए नॉर्मली हम लोग बैंकों में दो तरह के लोन्स को जानते हैं, समझते हैं, बहुत फ्रीक्वेंटली हम लोग उसको देखते हैं। एक होता है टर्म लोन, दूसरा होता है कैश एंड क्रेडिट, मतलब सॉरी कैश क्रेडिट, सीसी और ओवरड्राफ्ट अकाउंट। तो पहले टर्म लोन देखते हैं। देखिए टर्म लोन का, टर्म लोन देखिए टर्म लोन और सीसी में डिफरेंस क्या होता है मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूं। टर्म लोन एक ऐसा अकाउंट होता है ना, जब ये लोन अकाउंट ओपन होता है, लोन अकाउंट ओपन हुआ, इसको एक दिन आकर के क्लोज हो जाना है, ये टर्म लोन क्लोज होगा, क्योंकि टर्म लोन का जो ईएमआई बना रहता है वो ईएमआई रेगुलर बेसिस पे आता रहेगा, आता रहेगा, आता रहेगा, और फाइनली जा करके सारा का सारा पेमेंट हो जाएगा और ये टर्म लोन एक दिन क्लोज हो जाना है। ये क्लोज हो गया। मान लीजिए कि एक टर्म लोन है दस लाख रुपए का, उसका ईएमआई बन रहा है बीस हज़ार रुपया पर मंथ, तो बीस हज़ार रुपया पर मंथ वो आता रहेगा, आता रहेगा, आता रहेगा। एक टाइम होने के बाद में, चाहे पाँच साल, चाहे चार साल, चाहे छः साल, चाहे दस साल, इसके बाद में वो टर्म लोन बंद हो जाएगा, क्लोज हो जाना ही है उसको। लेकिन कैश क्रेडिट अकाउंट के केस में क्या होता है, ये जो कैश क्रेडिट या ओवरड्राफ्ट अकाउंट है, इसको बेसिकली एक साल के लिए खोला जाता है, लेकिन एक ये हर साल के बाद में इसका रिव्यू होता है, इसको रिन्यू किया जाता है कि भाई अकाउंट कैसा चल रहा है, सब कुछ कैसा उसमें चल रहा है, तो उसको रिन्यू कर दिया फर्दर और एक साल के लिए, फिर फर्दर और एक साल के लिए, ठीक है। तो इस केस में क्या होता है कि सपोज कीजिए कि दस लाख का लो, लोन सीसी अकाउंट है, ठीक है, किसी का सॉरी किसी का दस लाख रुपए का सीसी लिमिट आपने दे रखा है, तो ये दस लाख रुपए में से मान लीजिए उसने सात लाख रुपया विड्रॉ किया है, अब ये सात लाख का ही उसको interest लगना है, तो ये interest ही टाइम टू टाइम पे करता रहेगा जो भी कस्टमर है, और अपना इस अकाउंट को चलाता रहेगा। वो कभी पता, कभी उसके पास में ज़्यादा पैसा आया तो वो interest के साथ साथ में वो पता चला कि दो लाख रुपया और एक्स्ट्रा इस अकाउंट में डाल दिया है, तो अभी ये सात लाख से इसका घट के आउटस्टैंडिंग पाँच लाख रुपया हो गया, तो इसका फिर पाँच लाख पे इसका interest लगा रहेगा। तो यही होता है सीसी अकाउंट। सीसी अकाउंट क्या है, वो चलता रहता है, चलता रहता है। इसको नॉर्मली दिया जाता है कि जो जिनको स्टॉक्स में जिनको काम करना होता है ना, जब भी कभी कोई माल आता है, माल चला जाएगा तो फिर उनको पैसे का जरूरत पड़ेगा, फिर माल खरीदेंगे, फिर माल को बेच करके फिर बैंक को पैसा देंगे, तो वो रे-, मतलब रिकरिंग बेसिस पे उनका बिजनेस चलता जा रहा है, वो माल खरीद रहे हैं, बना रहे हैं, प्रोसेस कर रहे हैं, फिर बेच रहे हैं। तो इसी के लिए वहाँ उस उस कंडीशंस में सीसी अकाउंट को प्रेफर किया जाता है, ठीक है।
तो अभी देखिए, अगर कोई टर्म लोन अकाउंट है जहां पर जो अकाउंट एक दिन क्लोज हो जाना है, उसमें अगर जब भी इंटरेस्ट लगा है या उसका जो भी instalment है वो अगले 90 दिन तक नहीं आया है अकाउंट में। जैसे मैंने आपको बताया कि 10 लाख रुपए का मान लीजिए एक टर्म लोन अकाउंट खोला गया है और उसका ईएमआई बनता है टेन थाउजेंड रुपीज़। अभी ये टेन थाउजेंड रुपीज़ जो है, ये ten thousand rupees every month आना है उस अकाउंट में, month by month by month चलता रहेगा, चलता रहेगा। लेकिन अगर सपोज कीजिए कि एक अप्रैल को, एक अप्रैल को, एक अप्रैल 2021 को दस हज़ार रुपये आने थे और ये एक अप्रैल को नहीं आया, तो उसके बाद से क्या होगा कि दो तारीख से लेकर के ये नब्बे दिन तक, दो तारीख से लेकर के एक को तो ये ड्यू था, तो एक को नहीं आया, तो दो अप्रैल से लेकर के फर्दर नब्बे दिन तक अगर उस दौरान भी नहीं आता है तो ये अकाउंट जो है ये NPA अकाउंट हो जाएगा। इसको बोलते हैं NON-PERFORMING ASSET, कि अगर नब्बे दिन के पीरियड तक में अगर उसका instalment या इंटरेस्ट नहीं आता है तो टर्म लोन NPA हो जाता है। ठीक है, ये था टर्म लोन। अभी कैश क्रेडिट अकाउंट के केस में क्या होता है? कैश क्रेडिट अकाउंट के केस में क्या है कि account remains out of order. देखिए यहां पर एक वर्ड का जिक्र किया जा रहा है, आउट ऑफ ऑर्डर। ठीक है, कि अगर उसमें किसी भी तरह का जो क्रेडिट आना है वो अगर अगले नब्बे दिन तक नहीं आता है तो अकाउंट आउट ऑफ ऑर्डर हो जाता है। Account remains out of order for a period of more than ninety days. ठीक है, this term, the term out of order, अभी आउट ऑफ ऑर्डर से मतलब क्या होता है? देखिए आउट ऑफ ऑर्डर का मतलब क्या होता है कि कोई सीसीओडी अकाउंट है remains overdrawn against sanction limit. अभी मान लीजिए कोई सीसीओडी अकाउंट आपने आपने ओपन करके दिया है और इसका, इसका लिमिट है टेन लाख रुपीज का, और इसका जो अभी आउटस्टैंडिंग है, मतलब इसने इस, इस दस लाख रुपए को यूज, यूटिलाइज कर लिया, इसका इंटरेस्ट लग गया इस पर, प्लस इंटरेस्ट इसका लगा और ये बढ़कर दस लाख पचास हजार रुपया हो गया। और यही दस लाख पचास हजार अगर अगला नब्बे दिन के लिए खड़ा रह जाता है या दस लाख पाँच हजार भी रहा, मतलब जो सैंक्शन लिमिट है, सैंक्शन लिमिट के अबव में अगर ये लिमिट अगले नब्बे दिन तक खड़ा रह जाता है तो ये अकाउंट आउट ऑफ ऑर्डर हो जाता है। यही है, account remains out of order for a period of more than ninety days. जब कोई सीसीओडी के केस में ओवरड्रॉन हो जाता है और वो सैंक्शन लिमिट से ओवरड्रॉन रहता है अगले नब्बे दिन तक। ठीक है, दूसरा क्या है कि although the balance outstanding remains within sanction limit. अभी क्या होता है ना कि मान लीजिए दस लाख रुपए का इसका सैंक्शन लिमिट है, ठीक है, सैंक्शन लिमिट दस लाख रुपए का है और इसमें सपोज कीजिए कि दस हजार रुपये का इसमें इंटरेस्ट लगा है और ये इसने दस लाख में से नौ लाख को ही अभी यूटिलाइज किया है, नौ लाख में ये टेन थाउजेंड रुपीज का इसको इंटरेस्ट लगा है। तो अभी कायदे से क्या है कि ये जब भी इंटरेस्ट अकाउंट से डेबिट होता है ये टेन थाउजेंड रुपीज, उसके बाद ये सिमिलर अमाउंट या इससे ज़्यादा का कोई क्रेडिट अकाउंट में आना है, या तो ये अमाउंट आएगा या तो इससे ज़्यादा का कोई क्रेडिट अकाउंट में आना है।
तब जाकर के ये अकाउंट सही रहेगा। अभी अभी हो सकता है कि भाई दस लाख रुपए का लिमिट है, वो नौ लाख रुपया निकाला हुआ, मतलब अभी भी तो अकाउंट में एक लाख रुपया है ही है, अगर इंटरेस्ट लगता है तो वो उसी से रिकवर हो जाएगा। दस हज़ार रुपये का इंटरेस्ट लग रहा है लेकिन अकाउंट में तो अभी एक लाख रुपये मेरा पड़ा हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। जब भी इंटरेस्ट उस पर उस अकाउंट में लगता है तो उसके बाद में वो अमाउंट या उस, उस, वो अमाउंट या उससे ज़्यादा का अमाउंट क्रेडिट होना है उस अकाउंट में, नहीं तो फिर वो अकाउंट NPA हो जाएगा। Interest for the quarter has not been serviced within next ninety days, नब्बे दिन के अंदर में वो अगर नहीं पे किया गया है तो फिर वो अकाउंट आउट ऑफ ऑर्डर हो गया, मतलब वो NPA की तरफ चला गया। उसके बाद क्या है, CCOD account facility is normally allowed. जैसे मैंने आपको बताया ना कि जब सीसीओडी अकाउंट होता है उसको नॉर्मली एक साल के लिए खोला जाता है और हर साल या तो इसको रिन्यू किया जाता है, इसको रिव्यू किया जाता है, ठीक है। अगर, अगर किसी भी परिस्थिति में कोई भी रीजन हो, इसको एक साल के बाद जब इसका टाइम आ गया रिन्यू और रिव्यू करने का, इसको नहीं किया गया, ठीक है, उसको टाइम पे नहीं किया गया, if that is not done for any reason whatsoever, account will be turn into out of order after three months from the date of such renew review. मतलब कि उसके तीन महीने के बाद अकाउंट आउट ऑफ ऑर्डर हो जाएगा, ठीक है। अगर जो सीसीओडी का लिमिट जो सैंक्शन किया गया है हर साल उसको रिव्यू रिन्यूअल करना है, अगर वो रिव्यू रिन्यूअल नहीं होता है तो उसके तीन महीने के बाद में ये अकाउंट आउट ऑफ ऑर्डर हो जाना है, ठीक है। ये तीसरा पॉइंट हमने देखा। चौथ, ये सभी के सभी के सभी केस हम लोग सीसीओडी के केस में ही देख रहे हैं। चौथा केस में क्या है, borrower has to submit stock statement. अभी जाहिर सी बात है, हम लोग, मैंने आपको पहले बताया कि जो सीसी लिमिट होता है स्टॉक के अगेंस्ट में दिया जाता है, तो हर महीने कायदे से एवरी मंथ वो जो बोरोवर है उसको स्टॉक स्टेटमेंट ला करके जमा कराना पड़ता है। अभी स्टॉक स्टेटमेंट अगर वो जमा ला करके नहीं करवाया, कब तक नहीं करवाया, ओवरड्यू रह गया फॉर कंजिक्यूटिव थ्री मंथ्स, तीन महीने के लिए लगातार ओवरड्यू रह गया, वो उसको जमा नहीं कराया गया, stock statement remains overdue for consecutive three months, account will be turn into NPA even if the account is running satisfactory. अगर वो अकाउंट सही चल रहा है, टाइमली उसका इंटरेस्ट भी पेमेंट हो रहा है, उसको सैंक्शन लिमिट के अंदर भी रखा गया है, उसका रिन्यूअल रिव्यू सब कुछ हो गया है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर जब उसका स्टॉक स्टेटमेंट अगला तीन महीना तक जमा नहीं होता है तो अकाउंट आउट ऑफ ऑर्डर हो जाता है, वो NPA हो जाता है, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते आगे। देखिए, ये तो हमने देखा टर्म लोन और सीसीओडी के केस में। अभी होता है बिल्स परचेज और बिल डिस्काउंटेड, मतलब कि एलसीबीजी के केस में हम लोग देखते हैं ना कि बिल्स डिस्काउंट, बिल डिस्काउंटिंग होती है, तो उस केसेस में भी जहां पर बिल को परचेस किया था या बिल को डिस्काउंट किया जा रहा है, अगर ये ओवरड्यू रह जा रहा है अगले नब्बे दिन के लिए, नब्बे दिन का फंडा एकदम क्लियर कट में रखिएगा कि नब्बे दिन आज अगर आज उसको ईएमआई पे करना है, मान लीजिए आज है twentieth of May, twentieth of May को ईएमआई आना है, नहीं आया तो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मे से फिर उसका नब्बे दिन कैलकुलेट होता है। वो नब्बे दिन तक में अगर आ जा गया तो ठीक है, नहीं आया तो वो account out of order NPA हो जाएगा।
तो ये हमने देखा कि कोई बिल परचेज या बिल डिस्काउंटेड के केस में अगर ओवर ड्यू रह जा रहा है अगले 90 दिन के लिए तो वो NPA हो जाता है। उसके बाद हम लोग देखते हैं एग्रीकल्चर क्रेडिट, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। एग्रीकल्चर क्रेडिट में के केस में क्या होता है कि एग्रीकल्चर केस में देखिए दो तरह के क्रॉप्स होते हैं। अभी क्रॉप जो सीजन होता है ना, वहाँ उसके केस पे डिफाइन किया जाता है कि अकाउंट NPA कब होना है। तो एग्रीकल्चर क्रेडिट के केस में माना जाता है कि दो तरह के क्रॉप होते हैं, एक क्रॉप होते हैं शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप, एक होते हैं long duration crop. Short duration crops क्या होते हैं, जिनका जो हार्वेस्टिंग सीजन होता है, मतलब बीज को रोपा गया, फसल हुआ, उसको कटाई हुआ, सब कुछ हो गया, वो हार्वेस्ट हो गया, वो एक साल या उससे कम समय में पूरा हो जाता है। हो सकता है छह महीने में पूरा हो जाए, हो सकता है आठ महीने में पूरा हो जाए, मतलब एक साल या उसके कम समय में ये उस पूरे क्रॉप का हार्वेस्टिंग खत्म हो जाता है। वो आते हैं शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप के अंदर में। लेकिन वैसे क्रॉप्स जिनको हार्वेस्टिंग करने में एक साल से ज्यादा का समय लगता है वो आते हैं लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप। ठीक है, जिनको एक साल से कम का समय लग रहा है, एक साल या उससे कम का समय। देखिए short duration crops are those where crop season, जिसको हार्वेस्टिंग सीजन कहा जाता है, इज अप टू 1 ईयर। ठीक है, ये होते हैं short duration crop. Long duration crop क्या होता है, मोर देन 1 ईयर, एक साल से ज्यादा अगर उनको हार्वेस्टिंग में लग रहा है तो लॉन्ग ड्यूरेशन में आते हैं, एक साल से कम लग रहा है तो वो शॉर्ट ड्यूरेशन में आते हैं। अभी prudential नॉर्म्स क्या कहता है कि शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप के केस में क्या होता है, if instalment interest remain overdue for 2 crop season, मतलब कि जो एक साल 1 ईयर या 1 ईयर या उससे भी कम उसको लग रहा है, ठीक है, उस केसेस में क्या होता है कि अगर दो क्रॉप सीजन तक में, दो क्रॉप सीजन तक में अगर instalment या interest नहीं आ रहा है, ध्यान दीजिएगा दो क्रॉप सीजन, क्योंकि इसका क्रॉप सीजन छोटा छोटा है इसी के लिए दो क्रॉप सीजन रखा गया है, लेकिन जिस केस में क्रॉप सीजन ज्यादा बड़ा होता है उस केस में केवल एक ही क्रॉप सीजन रखा जाता है। तो यहां पर हम लोग क्या देख रहे हैं, ये शॉर्ट ड्यूरेशन के केस में कि अगर instalment या interest ओवरड्यू रह जा रहा है टू क्रॉप सीजन तक तो ये अकाउंट कन्वर्ट हो गया, ठीक है। और लॉन्ग ड्यूरेशन के केस में क्या होता है कि instalment या interest ओवरड्यू रह जा रहा है एक क्रॉप सीजन तक में भी, क्योंकि एक क्रॉप सीजन के केस में हम लोग ऑलरेडी देख रहे हैं कि वो एक साल से ज्यादा रह रहा है, तो एक साल से ज्यादा तक अगर ये इसका instalment या interest ओवरड्यू रह जा रहा है तो ये कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये हमने देखा इस एग्रीकल्चर क्रेडिट के केस में। अब हम लोग बढ़ते हैं थोड़ा सा और आगे। नेक्स्ट आता है NPA account for erosion of value security. देखिए अभी क्या होता है ना कि जब भी हम लोग कभी लोन देते हैं तो उसके अगेंस्ट में हम लोग कुछ सिक्योरिटी लेते हैं, कुछ कोलेटरल लेते हैं, ठीक है। तो अभी यहां पर दो पॉइंट में क्या आपको थोड़ा क्लेरिफाई किया गया है कि मान लीजिए, देखिए एक तो यहां पर पहले R V S realisable value of security. अभी मान लीजिए कि लोन दिया गया था 2015 में, ठीक है, 2015 में जब लोन दिया गया था उस समय हाउसिंग लोन दिया गया था, या फिर हाँ सब आप सपोज कीजिए हाउसिंग लोन ही दिया गया था, और उसके अगेंस्ट में कुछ कुछ प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी नहीं था उनके पास, उनके पास गोल्ड था, तो गोल्ड को उस केस में कोलेटरल की तरह रखा गया। तो उस टाइम पे इस इस गोल्ड का वैल्यू था मान लीजिए फाइव लाख रुपीज़, ठीक है, फाइव लाख रुपीज़ उस समय कॉस्ट था। अभी 2020 जब आ गया, 2020 में इसी फाइव लाख रुपीज़ का जो गोल्ड था इसका देखा गया वैल्यू घट के चार लाख रुपया हो गया। मतलब कि जिस टाइम पे लोन सैंक्शन हुआ था, कोलेटरल दिया गया था, उस टाइम के वैल्यू नहीं, अभी के टाइम में उस सिक्योरिटी का क्या वैल्यू है उसको देखा जाता है। तो अभी के टाइम इसी को बोल लेते हैं रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी, मतलब कि उस सिक्योरिटी से कितना वैल्यू रियलाइज किया जा सकता है अभी, उसको बोलते हैं रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी। तो if realisable value of security is less than 50% of the outstanding in the account, मान लीजिए कि कोई अकाउंट है वो NPA हो गया, ठीक है, हमने देखा कि अगर कोई, कोई टर्म लोन है 90 डेज तक में अगर उसका नहीं फुलफिल हो रहा है उसका instalment interest तो चला गया। सीसीओडी के केस में हमने देखा कि अगर वो अकाउंट मान वो इसमें आउट ऑफ ऑर्डर होता है, ठीक है, out of order, O O O out of order, तो अभी इस केस में हमने चार ऐसे केसेस देखे कि अगर उनका स्टॉक स्टेटमेंट का केस हमने देखा कि अगर थ्री मंथ्स के लिए नहीं आ रहा है तो आउट ये चला गया, या फिर उस केस में अगर वो आउटस्टैंडिंग उसको रखा गया सीसीओडी का अकाउंट को आउटस्टैंडिंग रह गया फर्दर 90 डेज के लिए तो फिर वो आउट ऑफ ऑर्डर चला गया। और फिर इसी तरह का कोई अगर interest नहीं आता है उस अकाउंट में तो फिर आउट ऑफ ऑर्डर चला गया। तो ये सभी जो केसेस हमने देखा, अकाउंट NPA हो जाने के बाद में जब ये देखा जा रहा है कि उसका जो सिक्योरिटी बैंक के पास में है उसका एक्चुअल रियलाइजेबल वैल्यू अगर 50% से कम है तो ये मान लिया जाता है कि वो अकाउंट डायरेक्टली शिफ्ट हो गया है डाउटफुल कैटेगरी में। देखिए अकाउंट जब लोन अकाउंट होता है वो अगर सब कुछ सही सही चल रहा है तो उसको हम लोग स्टैंडर्ड अकाउंट बोलते हैं, ठीक है, स्टैंडर्ड अकाउंट जो Performing Asset भी हम लोग उसको बोलते हैं। ये उसके बाद में स्टैंडर्ड से फिसल करके ये सब स्टैंडर्ड में आया था, sub standard account. Sub standard से भी अगर जब और बदतर हालत हो जाता है तो ये DOUBTFUL ASSET में चला जाता है। DOUBTFUL ASSET के बाद में जब सबसे लास्ट वाला रहता है वो LOSS ASSET, मतलब बैंक समझ लेता है कि अब इस लोन अकाउंट से कोई पैसा हमें नहीं मिलने जा रहा है और ये पूरा का पूरा बैंक को लॉस हो गया, इसलिए उसको LOSS ASSET कहा जाता है। उसके पहले तक में ये डाउटफुल रहता है, डाउट के केस में रहता है कि आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। उसके पहले केस में सब स्टैंडर्ड रहता है। जब स्टैंडर्ड अकाउंट है, जो, जो नॉर्मल लोन अकाउंट है वो स्टैंडर्ड अकाउंट है, उससे जैसे ये स्लिप करता है ये सब स्टैंडर्ड में आता है। तो यहीं पर अगर बताया गया है कि अगर वो जिस टाइम पे वो अकाउंट को देखा जा रहा है कि NPA हो गया और उसका रियलाइजेबल वैल्यू चेक किया जा रहा है और वो 50% से कम है, तो ये समझ लिया जाता है कि वो अकाउंट डायरेक्टली शिफ्ट कर गया डाउटफुल कैटेगरी में, फिर वो सब स्टैंडर्ड में नहीं गया, वो डाउटफुल में चला गया, ठीक है। और अगर ये तो 50% हुआ, लेकिन जब उसका realisable value less than 10% है, मान लीजिए कि 10 लाख रुपए का किसी को लोन सैंक्शन हुआ और जब उसका रियलाइजेबल वैल्यू जब चेक किया जा रहा है 5 साल के बाद में, जो उसने दिया था अपना प्रॉपर्टी या कुछ भी उसने अपना सिक्योरिटी दिया था, उसका वैल्यू निकल के आ रहा है एटी थाउजेंड रुपीज़, एटी के।
तो अगर इसका टेन परसेंट हम लोग देखते हैं तो कम से कम वन लाख रुपया आना चाहिए, लेकिन ये तो वन लाख से भी कम हो गया, ठीक है, ये वन लाख से कम हो गया, एटी थाउजेंड हो गया। तो इसके से मान ले लिया जाता है कि ये जो टेन लाख रुपीज़ का लोन है ये डायरेक्टली शिफ्ट कर गया है LOSS ASSET में। अगर फिफ्टी परसेंट से कम है तो ये डाउटफुल कैटेगरी में चला जाता है, लेकिन अगर टेन परसेंट से कम है तो ये LOSS ASSET में आ जाता है, ठीक है। ये हमने देखा इसके रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी के केस में। अब हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। आगे नेक्स्ट है हमारा Asset Classification. अब ये एसेट को क्लासीफाई किया जाता है, जो मैं आपको बता रहा था ना कि स्टैंडर्ड है, फिर सब स्टैंडर्ड है, फिर डाउटफुल है, फिर LOSS ASSET है, उसी चीज़ को यहाँ पर बताया गया है। Performing assets are also known as standard assets. जो सही से लोन अकाउंट चल रहा है वो Performing ASSET बोलिए चाहे STANDARD ASSET बोलिए उसको, ठीक है। अभी उसके उस केस में क्या होता है कि non performing asset can be classified under, अभी जो Non-Performing होते हैं, Performing के केस में तो हमने देखा कि लोन अकाउंट सही सही सब कुछ चल रहा है, लेकिन Non-Performing, Non-Performing को आप NPA भी बोल सकते हैं, NPA अकाउंट, ठीक है। अभी NPA अकाउंट के उस केस में क्या होता है कि ये सिक्योर्ड एसेट में आते हैं, उसके यहाँ से स्लिप करके और आते हैं अनसिक्योर्ड एसेट में, अनसिक्योर्ड सब STANDARD ASSET. अभी सब स्टैंडर्ड जब NPA अकाउंट हो गया ना तो सब STANDARD ASSET हमने कहा। अभी सब STANDARD ASSET के अंदर में भी देखा जाता है कि वो सिक्योर्ड है या वो अनसिक्योर्ड है। अभी सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड का मतलब क्या है कि जब ये लोन अकाउंट को दिया गया उसके अगेंस्ट में कुछ कोलेटरल, कुछ सिक्योरिटी लिया गया होगा, तो अगर उसका वैल्यू, उसका वैल्यू अगर टेन परसेंट से ज़्यादा है तो उस केस में हम लोग उसको मानते हैं कि वो सिक्योर्ड है। लेकिन अगर उसका वैल्यू टेन परसेंट से कम है तो वो माना जाता है कि वो अनसिक्योर्ड है। ये सब स्टैंडर्ड केस में हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। अब यहां देखते हैं सिक्योर्ड सब STANDARD ASSET और दूसरा होता है unsecured sub standard asset. Non performing assets can be classified under, या तो वो सिक्योर्ड सब स्टैंडर्ड होंगे या तो अनसिक्योर्ड सब स्टैंडर्ड होंगे। अगर उनके अगेंस्ट में कोई सिक्योरिटी लिया गया है तो वो सिक्योर्ड है, सिक्योरिटी नहीं लिया गया है तो वो अनसिक्योर्ड है। वो भी हमने देखा कि टेन परसेंट अगर है तो टेन परसेंट को माना जाता है, टेन परसेंट से कम है तो वो उनके पास में कुछ सिक्योरिटी ही नहीं है माना जाता है। Here the account can be remained as sub standard for a maximum period of twelve months, ठीक है। अभी मान लीजिए कि ये एक कोई अकाउंट है और वो थर्टी फर्स्ट मार्च को NPA हो गया, ठीक है, थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार, दो हज़ार पंद्रह को वो NPA हो गया। तो उसके बाद में क्या होता है कि ये अकाउंट डायरेक्टली शिफ्ट कर जाता है सब स्टैंडर्ड में। अभी सब स्टैंडर्ड के केस में भी एक सिक्योर्ड होता है, एक अनसिक्योर्ड होता है। ये सब स्टैंडर्ड का केस जो अब आया है ये सब स्टैंडर्ड फर्दर ट्वेल्व मंथ्स तक रहेगा, मतलब कि ये दो हज़ार पंद्रह से लेकर के दो हज़ार सोलह, इकतीस मार्च दो हज़ार सोलह तक ये सब स्टैंडर्ड का कैटेगरी में रहेगा अगला एक साल तक, है ना। Here the account can be remained as sub standard for a maximum period of twelve months and after that the account to be shifted to doubtful asset. Sub standard का जो केस होता है, सब स्टैंडर्ड के केस में यहां पर अकाउंट वन ईयर तक रहेगा, इस स्टेट इस स्टेट में सब स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड से जब सब स्टैंडर्ड में, मैं बार बार इसलिए रिपीट कर रहा हूं कि कोई कंफ्यूजन नहीं रहे। स्टैंडर्ड अकाउंट वो हो गया जो नॉर्मल लोन अकाउंट चल रहा है, जैसा ही अकाउंट NPA होता है उसके बाद में तुरंत में ये सब स्टैंडर्ड में कन्वर्ट हो जाता है। सब स्टैंडर्ड में ये फर्दर एक साल तक रहेगा, ठीक है, उसके बाद ये DOUBTFUL ASSET को चला जाता है। आगे देखते हैं, अब हम लोग देखते हैं, यहाँ पे देखते हैं अभी DOUBTFUL ASSET में भी तीन केसेस होते हैं। पहला हम सॉरी पहला केस हमने देखा अकाउंट Performing था या स्टैंडर्ड था, ठीक है, स्टैंडर्ड से स्लिप होकर के अकाउंट सब स्टैंडर्ड में आया। अभी सब स्टैंडर्ड में भी अकाउंट हो सकता है कि वो सिक्योर्ड हो, सॉरी सब स्टैंडर्ड केस में हो सकता है कि अकाउंट सिक्योर्ड हो और या तो फिर अकाउंट अनसिक्योर्ड हो, ठीक है। ये हमने देखा एक साइकिल की तरह चल रहा है। अभी सब स्टैंडर्ड के बाद सब स्टैंडर्ड अगला एक साल तक रहेगा, उसके बाद अकाउंट शिफ्ट करता है DOUBTFUL ASSET में। अभी DOUBTFUL ASSET में भी तीन केसेस होते हैं, D A one, D A two, D A three, doubtful asset one, doubtful asset two, doubtful asset three. तो जैसे ही एक साल खत्म हुआ, एक साल खत्म होने के बाद में अकाउंट डी ए वन में आता है, DOUBTFUL ASSET वन में। Account can be remained as NPA for further period of twelve month, यहां पर भी वो बारह महीने के लिए, एक साल के लिए रहता है, ठीक है, डी ए वन में। ठीक एक साल के बाद में फिर ये अकाउंट शिफ्ट कर जाता है डी ए टू में, DOUBTFUL ASSET टू में। वहां पर ये अकाउंट अगले दो साल तक रहता है, चौबीस महीने तक रहता है, ठीक है। उसके बाद फिर अगर वहां पर भी कोई रिकवरी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, फिर ये अकाउंट शिफ्ट कर जाता है डी ए थ्री में। और डी ए थ्री का फिर कोई टाइम लिमिट नहीं है, वो जब तक रहेगा वो डी ए थ्री में ही फिर रहेगा, जब तक कि उसको कोई कभी कोई ऑडिट आया है या फिर कोई ब्रांच मैनेजर या फिर कभी कोई RBI के साइड से कोई ऑडिट आया हुआ है, उस अकाउंट को आइडेंटिफाई नहीं कर लेता है और उसको LOSS ASSET डिक्लेयर नहीं कर देता है। वो LOSS ASSET डिक्लेयर हो गया मतलब LOSS ASSET में चला गया, बैंक को नुकसान हो गया उसका, और उसके पहले तक में फिर ये डी ए थ्री में रहता है, ठीक है। अभी हम लोग एक बार थोड़ा सा फिर से समझते हैं। स्टैंडर्ड अकाउंट वो हो गया जो नॉर्मल स्टैंडर्ड अकाउंट चल रहा है, ठीक है। स्टैंडर्ड अकाउंट जिस दिन NPA होता है, स्टैंडर्ड अकाउंट NPA हो गया, NPA होने के बाद में वो शिफ्ट कर जाता है सब स्टैंडर्ड कैटेगरी में। सब स्टैंडर्ड कैटेगरी में वो एक साल तक रहता है, वन ईयर, ठीक है। उसके बाद अगर वन ईयर के बाद में फिर ये आता है D A one, D A one में फिर ये अगला एक साल तक रहता है। फिर आता है D A two, D A two में ये अगला दो साल के लिए रहता है, फिर ये डी ए थ्री में चला जाता है, ठीक है। अभी मान लीजिए कोई एक अकाउंट है, वो थर्टी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार पंद्रह को वो NPA हो गया, ठीक है। अभी उसके बाद क्या होगा, NPA, NPA, NPA हो गया मतलब कि वो स्टैंडर्ड से सब स्टैंडर्ड में आ, आ गया अब। तो ये अगला एक साल तक मतलब इकतीस मार्च सोलह तक ये अकाउंट सब स्टैंडर्ड का कैटेगरी में रहेगा। यहाँ से लेकर यहाँ तक ये सब स्टैंडर्ड कैटेगरी में है ये अकाउंट जो है। अभी सोलह से लेकर के सत्रह, इकतीस मार्च सत्रह तक फिर ये क्या हो जाएगा, ये यहाँ से यहाँ तक ये डी ए वन का कैटेगरी में आ जाएगा, DOUBTFUL ASSET वन का कैटेगरी में। अट्ठारह तक और अट्ठारह के बाद उन्नीस, अट्ठारह के बाद उन्नीस, यहाँ मतलब सत्रह तक ये डी ए वन के कैटेगरी में है। उसके बाद पूरा का पूरा अट्ठारह और उन्नीस तक, अट्ठारह और उन्नीस तक ये डी ए टू का कैटेगरी में आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद उन्नीस के बाद जब भी ये फर्दर आगे जाएगा वो डी ए थ्री का कैटेगरी में रहता है, मतलब DOUBTFUL ASSET थ्री, जिस दिन उसको आइडेंटिफाई कर लिया था वो LOSS ASSET में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये है किस तरह से अकाउंट जब NPA में शिफ्ट हो रहा है तो वो किस तरह से अपना स्टेटस को खो रहा है। स्टैंडर्ड से तो पहले सब स्टैंडर्ड हो गया, सब स्टैंडर्ड वो अगला एक साल तक रहेगा, फिर उसके अगला एक साल तक वो DOUBTFUL ASSET वन में रहेगा, फिर उसके अगला दो साल तक वो DOUBTFUL ASSET टू में रहेगा, उसके बाद वो DOUBTFUL ASSET थ्री में कन्वर्ट हो जाता है और DOUBTFUL ASSET थ्री में फिर अनलिमिटेड टाइम तक रहता है जब तक कि उसको कन्वर्ट करके फिर LOSS ASSET डिक्लेयर नहीं कर दिया गया हो। आइए अब देखते हैं आगे क्या है। ये, ये, ये फिर हम लोग देखिए ये फिर LOSS ASSET में आ जाता है, ठीक है। अकाउंट बिकम्स अनरियलाइजेबल, मतलब और उससे कोई वसूली नहीं की जा सकती है, बैंक यही मान लेता है और वो पूरा का पूरा बैंक का नुकसान हो गया, पैसा डूब गया। Have been identified by any, किसी भी, या तो उसका ब्रांच मैनेजर उसको आइडेंटिफाई कर लेता है अकाउंट को, या कोई इंटरनल ऑडिटर होता है, या कोई RBI से कोई लोग आते हैं, या एक्सटर्नल ऑडिटर, कोई भी उसको आइडेंटिफाई कर लिया, वो LOSS ASSET बन जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्या है, Provisioning रिक्वायरमेंट। अभी देखिए Provisioning का रिक्वायरमेंट क्या होता है। ऐसा नहीं है कि Provisioning केवल उसी अकाउंट में किया जाता है जो अकाउंट NPA होता है, जो अकाउंट परफॉर्म नहीं कर रहा है। Provisioning उस अकाउंट में भी किया जाता है जो अकाउंट Performing ASSET है, जो अकाउंट STANDARD ASSET है, ठीक है। अभी उसका केस में क्या है कि मान लीजिए कि आपने लोन दिया, ठीक है, लोन दिया तो लोन के साथ साथ में आपका Provisioning स्टार्ट हो गया। अगर आपने कोई लोन दिया है जो डायरेक्ट एग्रीकल्चर या एमएसएमई लोन है, डायरेक्ट एग्रीकल्चर या एमएसएमई लोन है, तो वहां पर आपको point two five percent of outstanding amount, point two five percent of outstanding amount का आपको Provisioning करना पड़ेगा। मतलब आप मान के चलिए कि कोई अगर कोई प्रायोरिटी सेक्टर है, क्योंकि एग्रीकल्चर आप देख रहे हो, आप एमएसएमई देख रहे हो, तो यहाँ पर आप ये प्रायोरिटी सेक्टर आप मान के इसको चलो, तो यहाँ पर आपको पॉइंट टू फाइव परसेंट का Provisioning करेगा। पॉइंट टू फाइव परसेंट किसका, जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट है उसका आपको Provisioning करना पड़ेगा पॉइंट टू फाइव परसेंट, ठीक है। ये, ये डायरेक्ट एग्रीकल्चर और एमएसएमई के केस में हमने देखा। उसके बाद उसके अलावा दूसरा कोई भी लोन होता है ऑल अदर, वो पूरा का पूरा लोन में आपको पॉइंट फोर जीरो परसेंट का Provisioning करता है, करना पड़ता है। पॉइंट फोर जीरो परसेंट मतलब कोई भी आप लमसम मान के ही चलो कि कोई भी स्टैंडर्ड अकाउंट है, स्टैंडर्ड अकाउंट है, अगर वो एग्रीकल्चर या माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस जो होता है उसके कैटेगरी में नहीं आता है, तो यहाँ पर आपको पॉइंट फोर जीरो का Provisioning करना पड़ता है। ये बात ध्यान में रखिएगा। ये क्वेश्चन आपको ये नहीं बोलेगा कि नॉर्मल अकाउंट है कि भाई स्टैंडर्ड अकाउंट है क्या Provisioning होगा इसका, तो पॉइंट फोर जीरो परसेंट उसका जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट है उसका Provisioning हो जाता है। और अगर कोई कमर्शियल रियल इस्टेट के लिए दिया गया है लोन, तो उस केस में जो Provisioning अमाउंट है वो वन परसेंट, जो टोटल आउटस्टैंडिंग अमाउंट है, मान लीजिए आउटस्टैंडिंग अमाउंट हंड्रेड रुपीज़ है तो वन रुपीज़ इसका Provisioning करना पड़ेगा बैंक को, वन परसेंट हो जाता है, ठीक है। और एक उसके बाद ये है teaser rate, teaser rate account. Teaser rate account क्या होता है कि जब भी मान लीजिए कभी कोई लोन किसी को सैंक्शन किया गया और लोन सैंक्शन होते के साथ में जो उसका रेट ऑफ interest है ना, वो interest लो है, लेकिन टाइम जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है वो interest थोड़ा ज़्यादा हो जा रहा है, इसी को बोलते हैं टीजर रेट अकाउंट। मतलब कि स्टार्टिंग में तो इसका interest कम है, लेकिन टाइम के हिसाब से उसका interest थोड़ा ज़्यादा बढ़ जा रहा है। तो वैसे केस में इसको, इस पर जो Provisioning की जाती है वो दो परसेंट की Provisioning की जाती है। ये सभी पॉइंट्स को आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये अगर एग्रीकल्चर एमएसएमई के केस में है तो पॉइंट टू फाइव परसेंट का आपको आउटस्टैंडिंग पे पॉइंट टू फाइव का Provisioning करना पड़ेगा। उसके अलावा कोई दूसरा है तो वहाँ पर आपको पॉइंट फोर जीरो का Provisioning करना पड़ेगा। मान लीजिए हंड्रेड रुपीज़ है, हंड्रेड रुपीज़ का आपको पॉइंट फोर जीरो परसेंट आपको यहाँ पर जो भी अमाउंट आएगा आपको उसको Provisioning कर देना होगा। वो Provisioning का मतलब कि वो अमाउंट आपको साइड करके, मतलब बैंक उसको साइड करके रखेगा, वो लोन का अकाउंट के साथ साथ चलता रहेगा, वो लोन अकाउंट के साइड में रहेगा, ठीक है। और ये हमने फिर देखा टीजर रेट के केस में। अब हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, Non-Performing assets. अभी देखिए Non-Performing assets को तो मैंने थोड़ा सा आपको टेबल के फॉर्म में समझाया है। सब स्टैंडर्ड एसेट्स होते हैं, जब अकाउंट सही से चल रहा है लोन अकाउंट तो स्टैंडर्ड एसेट है, लेकिन जिस दिन वो नब्बे दिन का जो क्राइटेरिया हमने देखा टर्म लोन के केस में, सीसीओडी केस में, जब वो सब कंप्लीट हो जाने के बाद में जब अकाउंट एनबी, NPA में स्लिप कर गया, जब अकाउंट सब स्टैंडर्ड हो गया, तो ये सब स्टैंडर्ड हो गया। उसके बाद फिर डाउटफुल में चला जाता है, उसके बाद फिर ये LOSS ASSET में चला जाता है। तो उस अभी सब स्टैंडर्ड केस में भी हमने दो केसेस देखा था कि हो सकता है कि वो अकाउंट सिक्योर्ड हो या हो सकता है वो अकाउंट अनसिक्योर्ड हो, ठीक है। DOUBTFUL ASSET केस में हमने देखा कि वो डी ए वन में रहता है, फिर डी टू में जाता है, फिर डी ए थ्री में चला जाता है, फिर फाइनली ये LOSS ASSET हो जाता है। अभी देखिए यहाँ पर जो सब स्टैंडर्ड सिक्योर्ड है, सब स्टैंडर्ड सिक्योर्ड के केस में क्या है देखिए, अगर आर वी एस जो realisable value of security more than ten percent है, ठीक है, मान लीजिए कि कोई लोन दिया हुआ है और लोन मान लीजिए पाँच लाख रुपए का लोन है और उस पर जो उससे interest, सॉरी उस पर जो उससे कोलेट्रल लिया गया, सिक्योरिटी लिया गया है, उस टाइम पे वो अढ़ाई लाख रुपया का है, तो अढ़ाई लाख रुपया पाँच लाख रुपया के केस मतलब फिफ्टी परसेंट है। और यहाँ पर हम लोग क्या बोल रहे हैं कि अगर वो दस लाख रुपया से ज़्यादा है तो उस केस में क्या होगा कि फिफ्टीन परसेंट का जो टोटल आउटस्टैंडिंग है उसका फिफ्टीन परसेंट का Provisioning करना पड़ेगा, ठीक है। पाँच लाख रुपए का लोन है, पाँच लाख के लोन के केस में टू पॉइंट फाइव लाख का यहाँ पर सिक्योरिटी लिया गया है, तो ये फिफ्टी परसेंट हुआ, ठीक है, फिफ्टी परसेंट हुआ मतलब कि ये दस लाख दस परसेंट से ज़्यादा है। उस केस में जो भी टोटल रहेगा, टोटल आउटस्टैंडिंग, टोटल आउटस्टैंडिंग मान लीजिए चार लाख रुपए का आउटस्टैंडिंग है तो चार लाख रुपए का फिफ्टीन परसेंट मतलब कि साठ हजार रुपये के आसपास का आपका Provisioning करना पड़ेगा। जो भी आउटस्टैंडिंग रहेगा इस अकाउंट का, आउटस्टैंडिंग पे फिफ्टीन परसेंट का आपको Provisioning करना पड़ेगा। अगर वो सिक्योर्ड है, सिक्योर्ड केस में हमने देखा कि अगर वो उसका जो रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी, मैंने पहले भी आपको इस वीडियो में बताया था कि अगर दस परसेंट या उससे कम अगर उसका सिक्योरिटी का रियलाइजेबल वैल्यू है उस समय, तो उसको माना जाता है कि कुछ भी नहीं है, और अगर वो अनसिक्योर्ड कहलाता है। अगर वो उसका दस परसेंट से ज़्यादा उसका सिक्योरिटी वैल्यू है तो उसको सिक्योर्ड कहलाता है वो अकाउंट। तो अगर दस परसेंट से ज़्यादा है उसका रियलाइजेबल वैल्यू, तो उस केस में जो Provisioning होना है टोटल आउटस्टैंडिंग पे पंद्रह परसेंट का होना है, ठीक है। और अगर, अगर मान लीजिए कि उसका जो अनसिक्योर्ड का केस में अगर जो उसका रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी वो टेन परसेंट से कम है, मतलब कि पाँच लाख का लोन था और जब उसको रियलाइजेबल वैल्यू देखा गया उसका सिक्योरिटी का, तो वो कुछ करीब करीब कुछ चालीस हज़ार के आसपास आपका आ रहा है। तो पाँच लाख का दस परसेंट तो आपका पचास हज़ार आता तो भी काम आता वहाँ पर। लेकिन ये देखिए टेन परसेंट या उसके कम, अगर पचास हज़ार तक भी रहता तभी वहाँ पे काम नहीं बनता। तो यहाँ केस में चालीस हज़ार है, इसका मतलब कि ये अनसिक्योर्ड हो गया, एसएसए में अनसिक्योर्ड हो गया, ठीक है। थोड़ा सा कंसेप्ट को क्लियर रखिएगा तो आपको इजीली समझ में आएगा कि सब स्टैंडर्ड केस में हमने दो केसेस देखा, या तो सिक्योर्ड होगा या तो अनसिक्योर्ड होगा। ये कैसे डिफाइन करते हैं कि सिक्योर्ड है कि अनसिक्योर्ड है, टेन परसेंट देखते हैं। अगर उसका realisable value of security ten percent या उससे कम है तो वो अनसिक्योर्ड है। अगर उसका रियलाइजेबल वैल्यू टेन परसेंट से ज्यादा है तो वो सिक्योर्ड है। अगर सिक्योर्ड है तो टोटल आउटस्टैंडिंग में पंद्रह परसेंट आपका Provisioning लगना है। अगर अनसिक्योर्ड है तो टोटल आउटस्टैंडिंग में पच्चीस परसेंट का आपका Provisioning लगना है। ये हमने देखा सब स्टैंडर्ड केस में। अब हम लोग आते हैं DOUBTFUL ASSET केस में। DOUBTFUL ASSET केस में हमने देखा कि तीन क्राइटेरिया होता है, D A one, D A two और डी ए थ्री। अभी देखिए डी ए वन के केस में क्या है कि ये, ये तो सब स्टैंडर्ड कैटेगरी में हमने देखा था ना कि ये एक साल तक रहेगा, ठीक है। उसके बाद में ये शिफ्ट कर जाता है डी ए वन में। डी ए वन में फिर ये अगला एक साल तक रहता है, मैक्सिमम ट्वेल्व मंथ, अगला एक साल तक फिर ये डी ए वन में रहेगा, ठीक है। उस केस में अभी क्या देखा जाता है कि अगर इसका रियलाइजेबल वैल्यू, जो भी इसका रियलाइजेबल वैल्यू है, रियलाइजेबल वैल्यू पर उसका जो Provisioning लगना है वो पॉइंट टू फाइव लगना है, सॉरी ट्वेंटी फाइव परसेंट उसका Provisioning लगना है। जो भी लोन अमाउंट है अगर वो DOUBTFUL ASSET में चला गया है, DOUBTFUL ASSET वन में अगर वो है तो वन में अगर है तो जितना उसका सिक्योरिटी वाला जो अमाउंट है, जो उसका रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी है, उस पर उसको पच्चीस परसेंट का Provisioning लगेगा, ठीक है। मान लीजिए चार लाख रुपए का लोन है, ठीक है, और अभी ये डी ए वन के कैटेगरी में है, और इस चार लाख रुपए में से मान लीजिए कि एक लाख रुपए पर इसका सिक्योरिटी दिया हुआ है, तो इस एक लाख रुपए पर इसका जो Provisioning लगना है वो 25% लगना है। तो एक लाख का 25% हो गया पच्चीस हज़ार रुपये, ठीक है। और जो अनसिक्योर्ड पोर्शन जो यहाँ पे तीन लाख रुपए बच गया, तीन लाख अनसिक्योर्ड हो गया ना, क्योंकि अगर चार लाख में से एक लाख अगर सिक्योर्ड है तो यहाँ पर अनसिक्योर्ड तीन लाख बच गया। तीन लाख का हंड्रेड परसेंट आपका Provisioning होगा, तो तीन लाख का हंड्रेड परसेंट इक्वल्स टू तीन लाख रुपया, तो तीन लाख प्लस पच्चीस हजार, तो टोटल Provisioning हो जाएगा तीन लाख पच्चीस हजार। ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये DOUBTFUL ASSET वन का केस में हमने देखा है कि जब कोई अकाउंट सब स्टैंडर्ड अकाउंट से स्लिप करके DOUBTFUL ASSET वन में आ जाता है, वो वहां पर अगला एक साल तक रहता है और उस अकाउंट में जो भी रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी है उस पर पच्चीस परसेंट का Provisioning होना है और जो उसके बाद का अमाउंट है जो अनसिक्योर्ड वाला है उस पर हंड्रेड परसेंट का लग जाना है, ठीक है। उसके बाद ये अगर यहां पर भी होता है, फिर यहां से अकाउंट स्लिप करता है डी ए टू में, DOUBTFUL ASSET टू में। DOUBTFUL ASSET टू में क्या हमने देखा था कि अगला दो साल तक वो डी ए टू में रहता है, ठीक है, मैक्सिमम ट्वेंटी फोर मंथ्स, मतलब दो साल तक वो डी ए टू में रहेगा। और यहां पर हमने क्या, यहां पर हमने क्या देखा था, डी ए वन के केस में जो रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी है उस पर पच्चीस परसेंट लगा था, यहां पर क्या है ये चालीस परसेंट है, मतलब कि वही चार लाख रुपए हम लोग लेते हैं, चार लाख रुपए का केस है तो चार लाख रुपए के केस में एक लाख रुपया हम लोग मान लेते हैं उसका सिक्योरिटी दिया हुआ है, तो जो अनसिक्योर्ड हो गया वो तीन लाख हो गया। तो यहाँ पर इसके केस में अभी हम लोग चालीस परसेंट लेंगे, चालीस परसेंट मतलब चालीस हज़ार, और जो अनसिक्योर्ड है वो हंड्रेड परसेंट रहेगा, मतलब तीन लाख का तीन लाख ही यहाँ पर रहना है, तो तीन लाख प्लस चालीस हज़ार, तो ये टोटल आपका Provisioning हो जाएगा। यहाँ एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि जो भी डीए का जो केस होता है, DOUBTFUL ASSET का जो केस होता है, वहां पर अगर अनसिक्योर्ड है, DOUBTFUL ASSET में अगर अकाउंट चला गया और वो जो भी पोर्शन उसका अनसिक्योर्ड है वहां पर हमेशा हंड्रेड परसेंट का Provisioning करना होगा आपको, चाहे वो डीए वन में रहे, चाहे डीए टू में रहे, चाहे डीए थ्री में रहे, वहां पर आप हमेशा, मतलब इसके बाद से आपको हंड्रेड परसेंट का Provisioning हर अनसिक्योर्ड एसेट में करना पड़ेगा। लेकिन फिगर जो चेंज हो रहा है वो केवल आपका रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी पर ही चेंज हो रहा है। अगर डीए वन में है तो पच्चीस परसेंट लगेगा, डीए टू में है तो चालीस परसेंट लगेगा, और डीए थ्री में अगर है तो पूरा का पूरा पर आपका हंड्रेड परसेंट का Provisioning करना पड़ेगा। चार लाख रुपए का लोन है, अकाउंट शिफ्ट कर गया है डीए थ्री में, तो चार लाख में से चार लाख का आपका Provisioning करना पड़ेगा पूरे के पूरे लोन अकाउंट में, ठीक है। क्योंकि यहां पर बैंक मान लेता है कि अगर डीए थ्री में आ गया है पैसा नहीं आ रहा है, इस मतलब अब वो पैसा नहीं आ सकता है, अब पूरा का पूरा आपका Provisioning ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक बार फिर से इस चीज को देख लेते हैं। अकाउंट पहले स्टैंडर्ड से शिफ्ट करता है सब स्टैंडर्ड में, सब स्टैंडर्ड में भी सिक्योर्ड होता है, अनसिक्योर्ड होता है। सिक्योर्ड केस में हम लोग कैसे देखते हैं कि अगर उसका रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी, मतलब उस टाइम पे, उस टाइम पे जो उसका जो सिक्योरिटी लिया गया है उसको रियलाइज अगर किया जाए तो उसका जो वैल्यू है वो दस परसेंट से ज़्यादा निकलेगा। दस परसेंट से ज़्यादा मतलब किसका, जो आउटस्टैंडिंग लोन अमाउंट है उसका दस परसेंट से ज़्यादा निकल रहा है, इसका मतलब कि वो सब स्टैंडर्ड एसेट वाला जो अकाउंट है वो सिक्योर्ड है।
और अगर उसका value realisable value of security 10% या उससे कम है तो वो अनसिक्योर्ड है। तो अगर सिक्योर्ड है तो टोटल आउटस्टैंडिंग पे 15% का आपको Provisioning करना पड़ेगा। यहां पर ध्यान दीजिएगा, यहां पर पूरा का पूरा आपको बोल रहा है कि 15% जो टोटल आउटस्टैंडिंग है उस पर आपको Provisioning करना पड़ेगा, लेकिन यहां पर आपको दो भाग में डिवाइड किया गया है, जो आरएसबी का केस में अलग है और अनसिक्योर्ड का केस में अलग है। लेकिन यहां पर ऐसा कुछ नहीं है, सब स्टैंडर्ड एसेट का केस में 15% आपको करना पड़ेगा टोटल आउटस्टैंडिंग का केस में। और अगर वो अनसिक्योर्ड का फॉर्म में आता है, अनसिक्योर्ड कब होता है कि जब उसका रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी 10% या उससे कम है तो पूरा आउटस्टैंडिंग पे 25% का Provisioning करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन जब वो डी ए वन में आ जाता है तो डी ए वन में आने के बाद में ये अगला एक साल तक रहता है डी ए वन में, और यहाँ पर R S B value, R B S value जो रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी है वो 25% पर उसका Provisioning होता है, और जो अनसिक्योर्ड है उस पर 100%। जब डी ए टू में आ जाता है तो ये अगला दो साल तक यहाँ पर रहता है, और जो रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी है उस पर 40% का Provisioning होता है और अनसिक्योर्ड पे 100% का। और उसके बाद में जो होता है डी ए थ्री, पूरा का पूरा 100% का Provisioning होगा। LOSS ASSET में तो वो लॉस ही हो गया, वो भी 100% का Provisioning होता है इसमें, ठीक है। तो ये चार्ट को बहुत ध्यान से देखिएगा, आप एक बार सही से देखिएगा तो पूरा का पूरा फिगर जो है ना वो आपके दिमाग में फिट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे है हमारा RBI revised guidelines in respect of NPA, vide circular number. RBI जो 5 करोड़ या उससे ऊपर का जो लोन होता है ना, उसके लिए अपना कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस, कुछ guidelines बनाए हुए हैं। वो क्या कहता है, RBI has set up central repository of information on large credit, CRILC इसको बोलते हैं, ठीक है, central repository of information on large credit. इसका मतलब कि 5 करोड़ और उसके अबव वाला जो अकाउंट है, लोन अकाउंट, उसके लिए टू कलेक्ट, स्टोर, डिसेमिनेट, मतलब कि उस पर एक, एक नज़र रखी जाए, उसका सारा ट्रैकिंग अपने पास में रखे RBI कि भाई फंड फ्लो किस तरह से हो रहा है, कहाँ जा रहा है, कहाँ से आ रहा है। तो इसी के लिए इसको इस्टेब्लिश किया गया, जो आता है डिपार्टमेंट ऑफ बैंकिंग सुपरविजन के अंदर में, डीबीएस के अंदर में आता है। Has advised the bank will be required to report credit information, पूरा का पूरा क्रेडिट इंफॉर्मेशन उसको बैंक को टाइम टू टाइम देना पड़ता है उनको, इंक्लूडिंग क्लासिफिकेशन, भाई कौन कौन सा क्लासिफिकेशन उसमें किया जा रहा है। उसमें एक वर्ड होता है एसएमए, इस पे जो मैंने आपको बताया ना SPECIAL MENTION ACCOUNT SMA, इसके बारे में भी हम लोग देखेंगे SMA अकाउंट एक्चुअली होता क्या है। On their borrower having aggregate fund based, मतलब कि वैसे बोरोवर जिनका टोटल फंड बेस्ड या नॉन फंड बेस्ड का एक्सपोजर 50 मिलियन, मतलब कि 5 करोड़ या उससे ज़्यादा का है, तो वो सभी बोरोवर्स का इंफॉर्मेशन कलेक्ट किया जाता है, उसको स्टोर किया जाता है ताकि उसको टाइम टू टाइम रिव्यू किया जा सके। हाउएवर, लेकिन जो क्रॉप लोन्स होते हैं ना, crop loans, crop loans are exempted, उनको एग्जेम्पशन दिया गया है कि अगर 5 करोड़ से ज़्यादा का भी अगर वो क्रॉप लोन आता है तो उनको एग्जेम्पशन दिया गया है। लेकिन bank should continue to report their other agriculture loan in terms of above instruction. जो दूस-, मतलब ये तो क्रॉप लोन के लिए किया गया है ना, लेकिन दूसरा अगर कोई एग्रीकल्चर लोन है तो वो आपको इसी दायरे में आएगा और इसका इंफॉर्मेशन आपको यहाँ शेयर करना पड़ेगा ताकि क्रिलिक के पास में वो डेटा इंफॉर्मेशन मौजूद रहे। फिर क्या है यहाँ पर, Banks need not report there. अगर कोई इंटर बैंक एक्सपोजर हो रहा है, इंटर बैंक एक्सपोजर हो रहा है including NABARD, SIDBI, Exim bank या N B, N H B, तो ये सब का जो रिपोर्टिंग क्रिलिक को करने का जरूरत नहीं है बैंक को, ठीक है, इसके लिए बैंक को एग्जेम्प्ट किया गया है। As per RBI norms before a loan account turns into NPA, अभी तो जब हमने देखा था ना कि भाई स्टैंडर्ड अकाउंट है, स्टैंडर्ड अकाउंट से अकाउंट कन्वर्ट हो गया सब स्टैंडर्ड में, मतलब ये NPA हो गया, आप सब स्टैंडर्ड बोलिए या NPA बोलिए, ठीक है। तो उसके पहले मतलब कि सब स्टैंडर्ड कन्वर्ट होने से पहले ये अकाउंट को भी मॉनिटर किया जाता है। उसके लिए RBI ने यहाँ पर निकाला है SMA का कंसेप्ट, स्पेशल मेंशन अकाउंट जिसको बोलते हैं। Banks are required to identify incipient stress, मतलब कि किसी भी कारण से ये अकाउंट अभी NPA नहीं हुआ है, अकाउंट NPA होने से पहले जो उसमें कुछ ऐसा साइन देखने को मिल रहा है जो ये दर्शाता है कि शायद ये आने वाले टाइम में ये अकाउंट NPA की तरफ जा सकता है, तो वहां पर बैंक को ज़्यादा फोकस करने की जरूरत है ताकि टाइम रहते हुए में इसको NPA से बचाया जा सके। मतलब NPA में पहुंचा नहीं है, उसके पहले है, लेकिन कुछ सिग्नल बैंक को मिलता है और वहां पर बैंक को काम करना है कि भाई इसका भी इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम आपको शेयर करते रहना है क्रिलिक के साथ में, ठीक है। अभी देखिए जो SMA मैंने आपको बताया था ना, वही SMA को मैंने यहाँ पर आपको समझाया है। अभी मान लीजिए कि कोई, कोई लोन अकाउंट है, ठीक है, थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को उसका, उसका instalment ड्यू है, थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को। अभी थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को इसका instalment नहीं आया, फर्स्ट अप्रैल से अगले थर्टी डेज तक, एक अप्रैल से लेकर के अगले तीस दिन तक ये अकाउंट को माना जाता है कि वो SMA 0 में रहता है, SMA 0, special mention account 0। Principal और interest payment not overdue for more than thirty days but account showing signs of incipient stress, मतलब अकाउंट में कुछ स्ट्रेस दिख रहा है और जिस दिन उसको इंटरेस्ट उसका आना है बैंक के पास में उस दिन नहीं आया, उस दिन से लेकर के अगले तीस दिन तक में वो नहीं आया, तो बैंक वैसे अकाउंट को SMA 0 के कैटेगरी में रखता है, मतलब कि कुछ गड़बड़ी है इस अकाउंट में। लेकिन तीसवां, तीसवां दिन से, तीस दिन तो नहीं आया तीसवां दिन तक, तीसवां दिन से साठ दिन तक फिर ये इसको कन्वर्ट करके SMA 1 में रखता है। पहले SMA 0 में था, अभी SMA 1 में रखता है। मतलब कि जहां पर प्रिंसिपल या इंटरेस्ट पेमेंट जो है वो ओवर ड्यू है इकतीस से लेकर के साठ दिन तक, मतलब कि सिचुएशन और ख़राब हो गया है। अगले साठ दिन तक जिस दिन उसको पेमेंट मिलना था, ईएमआई मिलना था, इंटरेस्ट मिलना था, उससे लेकर के उसके अगले साठ दिन तक में कुछ भी पेमेंट नहीं आया है, वो SMA 1 में शिफ्ट कर जाता है वो अकाउंट। और अगर साठ दिन तक में भी नहीं आया तो फिर फाइनली जो होता है वो सा-, इकसठ दिन से लेकर नब्बे दिन तक होता है, इकसठ से लेकर के नब्बे दिन तक, इसको SMA 2 बोलते हैं। मतलब कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है बैंक को इस पर फोकस करने के लिए, क्योंकि ये अगर नब्बे दिन तक में नहीं आया तो ये अकाउंट NPA में शिफ्ट कर जाएगा। और बैंक को हर, बैंक हर कोशिश संभव करती है कि अकाउंट को NPA में नहीं जाने दिया जाए, क्योंकि एक तो उससे इंटरेस्ट जो उसका अर्निंग होता है बैंक का रुक जाता है, साथ ही साथ बैंक को Provisioning करना पड़ता है, तो डबल लॉस हो जाता है बैंक को, ठीक है। तो ये हमने देखा SMA 0, SMA 1, SMA 2। अगर SMA 0 का केस में हमने देखा कि अगर एक दिन से लेकर के तीस दिन तक में कोई उसका जो इंटरेस्ट है, प्रिंसिपल है, instalment है, वो नहीं आया, चला गया उसमें। SMA 1 के केस में क्या देखा हमने, इकतीस दिन से लेकर के साठ दिन तक वो रहेगा। SMA 2 का केस में हमने क्या देखा, इकसठ दिन से लेकर के नब्बे दिन तक रहेगा, क्योंकि इक्यानवे दिन फिर तो उसका गेम ही सब कुछ चेंज हो गया, फिर वो NPA में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, तो इसी के लिए बैंक कोशिश करती है कि NPA में कन्वर्ट होने से पहले जितना हद तक कोशिश किया जा सके उसको संभालने का संभाल लो। अभी क्या होता है कि कभी-कभी बैंक अपना कुछ लापरवाही भी करता है और कायदे से जो इन्फॉर्मेशन क्रिलिक को देना है SMA का, जो भी जब भी कोई अकाउंट SPECIAL MENTION ACC में, अ, एसेट में शिफ्ट करता है तो उसका information time to time CRILIC के साथ में शेयर करने का है। लेकिन किसी भी कारण से बैंक अगर वो इन्फॉर्मेशन क्रिलिक को शेयर नहीं करता है और उसके बाद जब वो अकाउंट NPA हो जाता है तो वैसे केसेस में जो रेस्ट्रिक्शंस है उन बैंक के लिए और बढ़ाया गया है Provisioning को लेकर के। The current provisioning requirements and उस केस में उसको रिवाइज्ड एक्सेलरेटेड Provisioning उससे रिकवर किया जाता है बैंकों से। ये क्या होता है ये हम लोग देखते हैं। देखिए, मतलब कि नॉर्मल केस में तो हमने देखा कि भाई पहले अकाउंट को जब NPA नहीं हुआ है तो SMA 0, फिर SMA 1, फिर SMA 2, एक दिन से लेकर तीस दिन तक, इकतीस से साठ और इकसठ से नब्बे दिन तक। उसके बाद इक्यानवे दिन से वो NPA में चला गया। NPA में जाने का मतलब कि वो सब स्टैंडर्ड अकाउंट हो गया। सब स्टैंडर्ड केस में भी हमने देखा कि या तो वो अनसिक्योर्ड है या तो सिक्योर्ड है। अगर उसका रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी उस समय दस परसेंट या उससे कम है तो वो अनसिक्योर्ड है, और दस परसेंट से ज्यादा है उसका रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी तो वो सिक्योर्ड है। अगर वो अनसिक्योर्ड है तो टोटल आउटस्टैंडिंग में फिफ्टीन परसेंट का Provisioning करना है। अगर वो सिक्योर्ड है, सॉरी, अगर वो अनसिक्योर्ड है, अगर सिक्योर्ड है तो फिफ्टीन परसेंट का करना है, और अगर अनसिक्योर्ड है तो टोटल आउटस्टैंडिंग पे पच्चीस परसेंट का Provisioning करना है। ये सब स्टैंडर्ड एसेट तक में था। अभी सब स्टैंडर्ड एसेट के बाद में फिर अकाउंट शिफ्ट कर जाता है DOUBTFUL ASSET में। DOUBTFUL ASSET में भी हमने देखा तीन केसेस था, D A one, D A two, D A three. एक साल तक सब स्टैंडर्ड में रहा, उसके बाद अगला फिर एक साल तक वो डी ए वन में रहेगा, DOUBTFUL ASSET वन में रहेगा। फिर उसके बाद अगला दो साल तक ये DOUBTFUL ASSET टू में रहेगा, फिर उसके बाद वो DOUBTFUL ASSET थ्री में कन्वर्ट हो जाता है, उसके बाद में वो LOSS ASSET में चला जाता है। DOUBTFUL ASSET वन के केस में हमने देखा कि जो रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी है उस पर पच्चीस परसेंट का Provisioning लगना है, और जो अनसिक्योर्ड है, अनसिक्योर्ड पोर्शन जो है उस पर हंड्रेड परसेंट Provisioning होना है। डी ए टू में हमने देखा कि जो रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी है उस पर चालीस परसेंट का Provisioning होना है, और जो, जो, जो अनसिक्योर्ड पोर्शन है उस पर पूरे के पूरे हंड्रेड परसेंट का Provisioning होना है। और डी ए थ्री के केस में हमने देखा कि पूरे के पूरे के पे हंड्रेड परसेंट का Provisioning होना है। ठीक है, अभी उसके बाद हम लोग यहाँ पर आ रहे हैं कि जो टाइम टू टाइम क्रिलिक को ये इन्फॉर्मेशन शेयर करना है बैंकों के द्वारा, अगर ये इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं किया जाता है तो इसमें banks will be subjected to accelerated provisioning. Bank को एक तरह से ये, अ, उसके लिए नुकसान हो जाता है, बैंक को रेस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं, सैंक्शंस लगाए जाते हैं, और उस केस में क्या होता है कि उनसे रिवाइज्ड एक्सेलरेटेड Provisioning उनसे लिया जाता है। वो रिवाइज्ड एक्सेलरेटेड Provisioning क्या होता है एक बार हम लोग देखते हैं।
देखिए ये चार्ट में मैंने आपको दिखाया है, यहाँ पर एक तरफ आपको दिखेगा ये, सॉरी हाँ, Asset classification, period of NPA, current provisioning, revised accelerated provisioning, मतलब कि क्रिलिक के साथ में जो इन्फॉर्मेशन शेयर करना है बैंकों को टाइम टू टाइम, SMA के केस में, NPA केस में, वो सब टाइमली उन लोग नहीं किया, तो उस केस में फिर यहाँ पर ये रेस्ट्रिक्शंस उन लोग के लिए बढ़ जाते हैं। अगर सब स्टैंडर्ड है, सिक्योर्ड है, तो उस केस में मैंने आपको बताया कि पंद्रह परसेंट लगना है टोटल आउटस्टैंडिंग का। ये मैंने दो भाग में यहाँ पर डिवाइड कर दिया है, अप टू सिक्स मंथ और, और, अ, सिक्स मंथ्स टू वन ईयर, इन दोनों केस में पंद्रह परसेंट ही लगना है, ठीक है। उसके बाद जब अकाउंट उसी में है, सब स्टैंडर्ड में ही है लेकिन अनसिक्योर्ड है, मतलब कि उसका आरवीएस जो होता है रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी, वो less than is equals to ten percent है, तो उस केस में हम लोग मानते हैं कि अकाउंट सब स्टैंडर्ड अनसिक्योर्ड है। तो उस केस में हमने क्या देखा कि ये पच्चीस परसेंट का उसमें Provisioning होना है। यहाँ पर अदर देन इंफ्रास्ट्रक्चर, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर लोन अगर है तो वो बीस परसेंट का होता है, लेकिन मान के चलिए कि लगभग सारे के सारे लोन्स वो आपको अदर देन इंफ्रास्ट्रक्चर ही रहते हैं, और उस पर पच्चीस परसेंट इसी के लिए कॉमन किया गया है कि पच्चीस परसेंट का वहां पर आपका Provisioning लगना है, ठीक है। <coughs> सॉरी, उसके बाद हमने क्या देखा, उसके बाद में ये अकाउंट शिफ्ट करता है DOUBTFUL ASSET में, DOUBTFUL ASSET वन। अभी DOUBTFUL ASSET वन में क्या होता है, ये अगले दो साल तक रहता है, क्योंकि सॉरी, सॉरी सेकेंड ईयर में आता है ये DOUBTFUL ASSET में, और ये एक साल तक रहता है, सेकेंड ईयर में आता है, क्योंकि फर्स्ट ईयर में एस एस ए में है, सब स्टैंडर्ड, अ, एसेट्स में है। उसके बाद सेकेंड ईयर में ये DOUBTFUL ASSET वन में आया, उसमें हमने देखा कि जो पच्चीस परसेंट सिक्योर्ड पोर्शन है उस पर Provisioning करना है पच्चीस परसेंट का, और अनसिक्योर्ड पे हंड्रेड परसेंट का Provisioning करना है। फिर डी ए टू में चला जाता है और यहाँ पर ये दो साल के लिए रहता है, मतलब तीसरा साल और चौथा साल दोनों यहाँ पर रहता है। उस पर जो सिक्योर्ड पोर्शन है उस पर चालीस परसेंट का Provisioning करना है और अनसिक्योर्ड पे हंड्रेड परसेंट का करना है। फिर डाउटफुल थ्री में आता है, जिसे पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट का करना है। ये नॉर्मल केस में हुआ, लेकिन अगर वो ये रिवाइज्ड एक्सेलरेटेड Provisioning होता है तो उस केस में देखिए RBI ने इसमें क्या चेंजेस किए हैं। सब स्टैंडर्ड सिक्योर्ड के केस में जो पच्चीस परसेंट था, अगर अप टू सिक्स मंथ तक में, यहां पर six months to one year में इसको पच्चीस परसेंट से बढ़ा के, सॉरी पंद्रह परसेंट बढ़ा के पच्चीस परसेंट कर दिया गया है। मतलब कि ऊपर वाले को तो पंद्रह के पंद्रह नो चेंज किया गया है, लेकिन यहां पर इसको पंद्रह से बढ़ा के पच्चीस परसेंट Provisioning करना पड़ जाएगा इसको, अगर वो एस एस ए सिक्योर्ड में ही है तो। और उसके बाद क्या है कि ये जो सब स्टैंडर्ड अनसिक्योर्ड में आता है, यहाँ पे हमने देखा कि ये पच्चीस परसेंट है, ठीक है, ये पच्चीस परसेंट ही रहेगा, अप टू सिक्स मंथ तक पच्चीस परसेंट ही रहेगा। लेकिन six months to one year वाला जो केस है, यहाँ पर भी जो ये पच्चीस परसेंट रहना था, लेकिन यहाँ पर इसको, यहीं पर इसको चालीस परसेंट कर दिया गया है Provisioning. मतलब Provisioning आप देख रहे हो कि बढ़ा बढ़ा के लिया जा रहा है, अगर ये इसके अंदर में आ जाते हैं तब, ठीक है। उसके बाद डीए, डीए वन, अभी डीए वन में देखते हैं, डीए वन के केस में क्या है, डी ए वन के केस में जो हमने देखा था वो 25% था सिक्योर्ड में और 100% था अनसिक्योर्ड में, लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इसको 25% को बढ़ा के 40% कर दिया गया है और 100% को तो 100% ही रहना है। और यहाँ पर डाउटफुल 2 में देखिएगा कि जो हमने 40 और 100 का बाइफर्केशन देखा था वो पूरा का पूरा 100 कर दिया गया है। कहाँ पर? एक्सेलरेटेड Provisioning में, ठीक है। तो एक्सेलरेटेड Provisioning मतलब कि Provisioning को बढ़ा दिया गया, रिवाइज्ड एक्सेलरेटेड Provisioning मतलब Provisioning अमाउंट को बढ़ाया गया। क्यों बढ़ाया गया? The cases where bank fails to report SMA status, मतलब कि वो ऐसा केसेस जहां पर बैंक टाइमली अपना इंफॉर्मेशन जो शेयर करना है उसको नहीं शेयर कर पा रहा है क्रिलिक के साथ में, कुछ भी रीजन हो सकता है, हो सकता है कि वो बैंक अकाउंट को एवरग्रीन दिखाना चाह रहा हो, उसको NPA में नहीं दिखाना चाह रहा हो, या कुछ भी रीजन हो सकता है। वैसे केसेस में बैंकों पर फिर ये रेस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं और उनसे एक्सेलरेटेड Provisioning लिया जाता है, मतलब कि ज़्यादा Provisioning तो होना ही है और ज़्यादा करके Provisioning होना है। तो ये हमने देखा यहाँ पे चार्ट। अब हम लोग देखते हैं एक बार क्विक रिवीजन, ठीक है। इसके आने वाले वीडियो में हम लोग इसका ऊपर में जो न्यूमेरिकल्स है उसको भी डिस्कस करेंगे। तो हमने इस वीडियो में क्या क्या देखा एक बार जस्ट क्विक रिवीजन कर लेते हैं। हमने देखा कि Performing Asset और Non-Performing Assets क्या होते हैं, जो परफॉर्म कर रहे हैं वो Performing हो गए, जो नॉन Performing कर रहे हैं वो नॉन Performing, मतलब कि अगर टाइमली अगर उससे interest या उसका जो instalment है वो आ रहा है वो Performing है, और अगर नहीं आ रहा है तो वो Non-Performing आ जाते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने क्या देखा, बैंक अभी क्या है कि बैंकों को दो तरह से नुकसान होते हैं। अगर जब भी कोई अकाउंट NPA में कन्वर्ट होता है तो एक तो क्या है कि जो उससे उससे इनकम जनरेट होता है वो तो रुक गया, दूसरा जो उस पर Provisioning करना पड़ता है वो अलग ही उसको करना पड़ जाता है। तो बैंक को दो तरह से लॉस होता है जब भी कोई अकाउंट NPA में कन्वर्ट होता है। उसके बाद हमने देखा कि different different types of account में किस किस तरह से हम लोग ये मानते हैं कि भाई वो अकाउंट अब NPA हो सकता है। जैसे टर्म लोन के केस में हमने देखा कि या तो interest या तो instalment अगर अगले 90 दिन तक नहीं आ रहा है तो वो अकाउंट NPA हो जाता है। कैश क्रेडिट के और ओवरड्राफ्ट के केस में हमने क्या देखा कि इसको आउट ऑफ ऑर्डर कहा जाता है। 90 दिन तक में अगर वो कार्रवाई नहीं हुई, क्या क्या कार्रवाई नहीं हुई, सीसीओडी रिमेन्स ओवरड्रॉन, अगर अगला 90 दिन तक वो सीसीओडी ओवरड्रॉन रह गया, जो भी इसका सैंक्शन लिमिट उससे ज़्यादा रह गया, अकाउंट आउट ऑफ ऑर्डर हो गया। अभी क्या है कि वो भले ही सैंक्शन लिमिट के नीचे में है, लेकिन जो उसका interest लगा है वो उसका interest क्रेडिट नहीं हुआ है अगले 90 दिन के अंदर में, वो अमाउंट या उससे ज़्यादा अमाउंट क्रेडिट होना है उस अकाउंट में, तब जाकर के ये अकाउंट ठीक रहेगा। नहीं अगर होता है तो वो अकाउंट आउट ऑफ ऑर्डर में कन्वर्ट हो गया। फिर हमने देखा कि सीसीओडी अगर वो एक साल के लिए सैंक्शन किया जाता है, फिर उसको टाइमली उसको रिव्यू रिन्यूअल किया जाता है। अगर वो रिव्यू रिन्यूअल नहीं हुआ 3 महीना के बाद फिर वो आउट ऑफ ऑर्डर हो जाता है अकाउंट, ठीक है। उसके बाद हमने देखा कि अकाउंट जब भी होता है इसको स्टॉक के अगेंस्ट में दिया जाता है, सीसीओडी जो होता है, तो स्टॉक स्टेटमेंट टाइमली सबमिट किया जाता है, तो ये मंथली सबमिट होता है। अगर अगला 3 महीने तक कंसेक्यूटिवली 3 मंथ्स तक अगर स्टॉक, स्टॉक स्टेटमेंट सबमिट नहीं हुआ तो अकाउंट NPA में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये हमने कुछ एक केसेस देखे कैश क्रेडिट के केस में।
फिर हमने बिल्स परचेज और बिल डिस्काउंटेड के केस में देखा कि जो भी अमाउंट वो ओवर ड्यू रह जा रहा है 90 डेज या उससे ज़्यादा तक में, तो वो वो फिर NPA में कन्वर्ट हो जाता है। एग्रीकल्चर के केस में हमने क्या देखा कि शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप और long duration crop. Short duration crops वो होते हैं जिनका हार्वेस्टिंग सीजन जो होता है पूरा बुआई से लेकर कटाई पैदावार तक, वो एक साल के अंदर में निपट जाता है, वो शॉर्ट होता है। जो एक साल से ज़्यादा लेता है वो लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप होते हैं। तो शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप के केस में क्या होता है कि जो instalment और interest remains over due for two crop season, दो क्रॉप सीजन तक में इंटरेस्ट और instalment नहीं आते हैं शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप में, वो अकाउंट NPA में कन्वर्ट हो जाते हैं। और लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप के केस में क्या होता है कि एक क्रॉप सीजन तक में ही अगर नहीं आते हैं तो अकाउंट NPA में कन्वर्ट हो जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे हमने देखा NPA अकाउंट के केस में ये रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी का कंसेप्ट हमने समझा। रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी क्या हुआ कि भाई जिस टाइम पे देखा जा रहा है कि वो लोन अकाउंट खराब हो रहा है तो उसके अगेंस्ट में जो सिक्योरिटी उस समय जो है आउटस्टैंडिंग के टाइम पे, उस टाइम पे नहीं जिस टाइम पे उसको दिया गया था, जिस टाइम पे बैंक उसको लिया था उस टाइम पे नहीं, अभी प्रेजेंट प्रेजेंट केस में उसका उस सिक्योरिटी का रियलाइज, उसको रियलाइज करने के बाद में क्या वैल्यू निकलेगा उसी को कहा जाता है रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी। अगर उस टाइम पे देखा जा रहा है कि रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी का जो वैल्यू है वो 50% से कम है तो ये मान लिया जाता है कि वो अकाउंट डायरेक्टली शिफ्ट कर गया है डाउटफुल कैटेगरी में, डीए में। और अगर उसका जो रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी है उसका जो वैल्यू है वो 10% से कम है तो मान लिया जाता है कि वो अकाउंट लॉस है। मतलब कि अगर आपने उसको एक करोड़ का लोन दे रखा है और आपके पास में उसका जो सिक्योरिटी वो पाँच लाख रुपए का है, मतलब दस परसेंट अगर रहता है तो दस लाख रुपया, लेकिन आप मान के चलो पाँच लाख रुपए का, मतलब कि अगर वो खराब कर भी दिया लोन को, इंटरेस्ट नहीं दे रहा है, तो आप उसका कुछ नहीं कर पाओगे क्योंकि आपके पास में कुछ है ही नहीं जहां से आप रिकवर कर पाओगे, तो वो अकाउंट खराब हो गया, NPA हो गया, और आप उसे रिकवर नहीं कर पाओगे, बैंक के लिए तो लॉस हो गया, अच्छा पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट लॉस हो गया बैंक के लिए। उसके बाद हमने देखा कि Asset Classification. अभी Asset Classification में हमने देखा कि जब अकाउंट स्टैंडर्ड में रहता है तो जब सब कुछ सही चल रहा है तो स्टैंडर्ड अकाउंट है, उससे वो स्लिप करके फिर सब स्टैंडर्ड कैटेगरी में आ जाता है। सब स्टैंडर्ड कैटेगरी में वो फर्दर बारह महीने एक साल तक रहता है, उसके बाद में फिर यहाँ से शिफ्ट करके वो डाउटफुल कैटेगरी में चला जाता है डीए में। अभी डीए में भी डीए वन होता है, डीए टू होता है और डीए थ्री होता है। डीए वन में वो एक साल तक रहेगा, डीए टू में उसके फर्दर और दो साल तक रहेगा, उसके बाद ये डीए थ्री में चला जाता है जो अनलिमिटेड टाइम तक चलता है। ठीक है, उसके बाद में हमने देखा डीए वन डीए, ये जो मैंने आपको बताया। फिर हमने देखा स्टैंडर्ड अकाउंट्स। अभी स्टैंडर्ड अकाउंट के केस में भी जो Provisioning होते हैं, यहाँ पर अगर कोई डायरेक्ट एग्रीकल्चर का अकाउंट है या एमएसएमई का अकाउंट है तो वहाँ पर पॉइंट टू फाइव परसेंट जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट रहता है उसका पॉइंट टू फाइव परसेंट का Provisioning करना पड़ता है। उसके अलावा जो दूसरा स्टैंडर्ड अकाउंट है उस पर चालीस पॉइंट फोर जीरो परसेंट का Provisioning करना होता है। उसके अलावा अगर कोई कमर्शियल रियल एस्टेट प्रोजेक्ट है तो उस पर एक परसेंट का Provisioning होता है। और टीजर रेट अकाउंट्स जो होते हैं जो स्टार्टिंग में कम रेट ऑफ इंटरेस्ट रहते हैं, लेकिन जैसे टाइम के अकॉर्डिंग उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट फिर इंक्रीज करते रहता है, तो वैसे अकाउंट के केस में जो Provisioning होते हैं वो दो परसेंट के होते हैं। ठीक है, और जब से इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज होता है उसके बाद से इसमें भी बदलाव आते हैं। ये हम लोग एक दो न्यूमेरिकल्स में देखेंगे।
ठीक है। उसके बाद हमने देखा कि NON PERFORMING ASSETS, यही जो मैंने आपको, आपको समझाया कि पहले स्टैंडर्ड से ये सब स्टैंडर्ड में स्लिप करता है, सब स्टैंडर्ड से फिर ये DOUBTFUL ASSET में, फिर ये फाइनली LOSS ASSET में। सब स्टैंडर्ड के अंदर में ही सिक्योर्ड सब स्टैंडर्ड और अनसिक्योर्ड। अगर रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी 10% से ज़्यादा है, आउटस्टैंडिंग का 10% से ज़्यादा है तो वो सिक्योर्ड होता है, 10% या उससे कम है तो वो अनसिक्योर्ड होता है। अगर सिक्योर्ड है तो उस पर टोटल आउटस्टैंडिंग का 15% आपको Provisioning करना पड़ेगा, अनसिक्योर्ड है तो टोटल आउटस्टैंडिंग का 25% आपको Provisioning करना पड़ेगा। DOUBTFUL ASSET के केस में हमने देखा कि ये अगला एक साल तक डी ए वन में रहता है। उस केस में ये आर एस, आर वी एस जो रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी, सिक्योरिटी का जो उस समय जो वैल्यू है, अगर 5 लाख रुपया है तो 5 लाख रुपए का 25% आपको Provisioning करना पड़ेगा। बाकी जो अनसिक्योर्ड है, मान लीजिए 15 लाख रुपया है तो 15 लाख का 100%, मतलब 15 लाख का 15 लाख का आपको Provisioning करना पड़ेगा। डी ए टू में हमने देखा कि डी ए टू में ये फर्दर 2 साल तक और रहता है। यहाँ पर जो रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी है वो 40% होता है और अन-, जो अनसिक्योर्ड पोर्शन है उस पर 100% होता है यहाँ तक। उसके बाद ये डी ए थ्री में जाता है, पूरा का पूरा 100% Provisioning होगा। LOSS ASSET तो हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट Provisioning होना ही है क्योंकि वो लॉस हो चुका है बैंक के लिए, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पर देखा कि, अ, कुछ एक, अ, RBI ने कुछ एक नॉर्म्स बनाए हुए हैं जो 5 करोड़ या उसके ऊपर के जो लोन अकाउंट होते हैं वो टाइम टू टाइम क्रिलिक जो, अ, जो एक बॉडी है क्रिलिक के पास में ये सारे का सारा इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट किया जाता है, उनको सा-, उनके साथ में शेयर किया जाता है। ये ध्यान रखिएगा 5 करोड़ या उसके ऊपर के जो आउटस्टैंडिंग अम-, अमाउंट होते हैं अकाउंट के, उनका इन्फॉर्मेशन शेयर किया जाता है, ठीक है। क्रॉप लोन के लिए एग्जाम्प्ट दिया गया है, लेकिन हाँ जो एग्रीकल्चर लोन्स रहते हैं उसके, उनके इन्फॉर्मेशन शेयर किए जाएँगे। उसके बाद जो इंटर बैंक एक्सपोजर्स होते हैं, अगर 5 करोड़ कहीं है लेकिन इंटर बैंक एक्सपोजर है नाबार्ड के साथ में, सिडबी के साथ में, एग्जिम के साथ में, एनएचबी के साथ में, तो इसका इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए एग्जाम्प्ट किया गया है बैंकों को। उसके बाद हमने एसएमई का कंसेप्ट, SMA का कंसेप्ट को हमने देखा, SPECIAL MENTION ACC जिसको बोलते हैं। अगर ये अकाउंट NPA होने से पहले का कंसेप्ट है कि अकाउंट अभी NPA नहीं हुआ है, लेकिन ये कुछ सिग्नल दिखाता है, कुछ साइन दिखाता है कि आने वाले टाइम में ये शायद NPA में कन्वर्ट हो सकता है। इसी के लिए टाइम रहते हुए बैंक सचेत हो जाती है और कोशिश करती है कि उससे रिकवरी करने के लिए, ताकि अकाउंट को NPA में कन्वर्ट नहीं होने दिया जाए। अगर जो लोन किसी को दिया गया है और ड्यू डेट पर उसका interest या instalment नहीं आता है, तो ड्यू डेट के बाद में एक दिन से लेकर के 30 दिन तक अगर नहीं आया है तो वो SMA 0 का कैटेगरी में आता है। 31 दिन से लेकर के 60 दिन तक भी नहीं आया है तो SMA 1 का कैटेगरी में आता है, और 61 दिन से लेकर के 90 दिन तक में नहीं आता है तो SMA 2 का कैटेगरी में आता है, क्योंकि उसके बाद जब न-, इक्यानवेवां दिन आता है तो ये अपना सारा खेल ही खत्म कर चुका है, ठीक है। उसके बाद में अब हम लोग देखते हैं आगे, आगे हमने देखा यही SMA का केस में ही हमने देखा कि अगर किसी भी रीज़न से अगर बैंक जो इन्फॉर्मेशन शेयर करना है क्रिलिक के साथ में नहीं कर पाता है, उस केस में उसमें रेस्ट्रिक्शंस और ज़्यादा बढ़ाए दिए जाते हैं और उसको रिवाइज्ड एक्सेलरेटेड Provisioning का आता है। Provisioning तो लगता ही है, उसमें बढ़ा के लगता है। तो ये हमने रिवाइज्ड एक्सेलरेटेड Provisioning का केस में हमने देखा कि किस तरह से जहां पर पहले ये 15 था, सॉरी जहां पर पहले ये 15 था, इस 15 को बढ़ा करके यहाँ 25 कर दिया गया। यहाँ 25 का केस चल रहा था, 25 को बढ़ा करके यहाँ पर 6 मंथ्स टू 1 ईयर के केस में 40% कर दिया गया। उसके बाद जहाँ पर ये 25% था वहाँ पर इसको 40 कर दिया गया और 40 वाले को पूरा का पूरा 100 कर दिया गया। ये हमने यहाँ पर देखा, ठीक है। तो ये हमने कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखे NPA और Provisioning के रिलेटेड में। हम लोग हमारे आने वाले वीडियो में इसी से रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स को भी देखेंगे। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे channel study with RAHUL MUNSHI को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि मैक्सिमम हमारे कलीग्स, जो हमारे फ्रेंड है, जो लोग CAIIB के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनका एग्जाम क्रैक हो पाए। और अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए होगा तो आप हमारे Telegram channel study with RAHUL MUNSHI में जा सकते हैं, आपको वहां पर इस पूरे वीडियो का पीडीएफ फॉर्म आपको मिल जाएगा, ठीक है। अपने घर में रहें, स्वस्थ रहें। Thank you, thank you so much.